नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा for the latest job update. Bihar की नियुक्तियों को लेकर अगर हम चर्चा करें और खासकर एक ऐसा आयोग बिहार का जो कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से वैकेंसीज की बात कर ले तो सबसे घटिया आयोग है ये। और यहाँ पे आपको बता दें कि अभी देखिए आठ साल से लगातार एक ऐसी बहाली की प्रक्रिया जो कि ना तो उसकी ज्वाइनिंग अभी तक हुई है। आप लोगों के सामने प्रमाण की जरूरत नहीं है, मुझे लगता है कि आप लोग सभी समझते होंगे कि यह आयोग कैसा है। खैर, यहाँ पे आज हम बात करेंगे बिहार के नई अपकमिंग वैकेंसीज को लेकर जो कि Bihar SSC यहाँ पे कंडक्ट करने वाली है। तो उससे पहले मैं आपको इसके तथ्यों पे लेकर जाऊंगा जो कि अभी कुछ दिन पहले जी हाँ बिहार विधानसभा में भी इसके ऊपर काफी बहस चल रही थी, उस फैक्ट को भी दिखलाऊंगा, उसके उठे सवालों को भी दिखलाऊंगा जो कि पक्ष और विपक्ष के बीच में चल रहा था। इसके बाद जो एक नया नोटिफिकेशन अपडेट होकर आया है जी हाँ Bihar SSC की तरफ से, जो कि अभी काफी वायरल हो रहा है ये नोटिफिकेशन। वैसे Bihar SSC की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइएगा तो वहां पे कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा आपको, और ये सारी चीजें जो है आपको सोशल मीडिया की तरफ से ये वायरल हो रहे हैं। कितना सच है ये आपको बताऊंगा। और नई वैकेंसी जो है बिहार सचिवालय सहायक या Inter level या Bihar SSC का ग्रुप डी का एग्जाम, कितना वैकेंसी आने वाला है इसके ऊपर थोड़ा सा हम चर्चा जरूर करेंगे। चलिए लेकर चलते हैं। तो बिहार के छात्रगण कृपया ध्यान देंगे, आपके लिए ये बड़ी खबर हो सकती है। सीधे इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर लेकर चलेंगे दोस्तों, जो कि हमें भी यहाँ पे मिल पाया है इसके नोटिफिकेशन अपडेट को लेकर। सबसे पहले हम उन विज्ञापन को दिखलाना चाहेंगे जो कि अभी कुछ दिन पहले बिहार विधानसभा में इसके ऊपर चर्चा भी हो रही थी। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे इसमें नोटिफिकेशन में तो एक सवाल पूछा गया मंत्री जी से कि क्या मंत्री सामान्य प्रशासन विभाग यह बतलाने का कृपा करेंगे कि यह बात सही है कि सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा बिहार कर्मचारी चयन आयोग का जो तृतीय स्नातक स्तरीय, जहां पे कुल एक सौ उन्नीस सौ पांच रिक्तियां हैं, जिसकी सूची भेजने में तीन वर्ष क्यों लग गए हैं, तीन वर्षों के बाद भी आयोग के द्वारा इसकी बहाली के संबंध में विज्ञापन जारी क्यों नहीं किया गया है। यदि हाँ किया गया है तो सरकार जो है तृतीय स्नातक स्तरीय यानी कि Bihar SSC CGL थर्ड बहाली के लिए कब तक विज्ञापन जारी करने का विचार रखती है, और नहीं रखती है तो क्यों नहीं रखती है। यह सवाल पूछा गया संदीप सौरभ जी के द्वारा जो कि पालीगंज क्षेत्र से आते हैं। तो ये सवाल उठा तो प्रभारी मंत्री जो हैं उनका जवाब भी आया, क्योंकि वाद विवाद तो चलता ही है, आप सभी को पता है। ये आया विवाद यहाँ पे, इनका जो बात का विवाद आया कि आंशिक रूप से स्वीकारात्मक।
और वस्तुतः यह है कि तृतीय स्नातक यानी कि Bihar SSC CGL third प्रतियोगिता परीक्षा में कई महत्वपूर्ण पद यथा यहाँ पे सचिवालय सहायक, मलेरिया निरीक्षक, अंकेक्षक यानी कि ऑडिटर के भी पोस्ट हैं, योजना सहायक, डेटा एंट्री ऑपरेटर के भी पोस्ट है यहाँ पे जो कि ग्रेड सी के तहत आते हैं। उसके अलावा अंकेक्षक यानी कि ऑडिटर के जो सहयोग समितियाँ हैं उनके लिए अंकेक्षक यानी कि ऑडिटर के भी पोस्ट है यहाँ पे, और गृहपति सहलिपिक सम्मिलित है। इसके अलावा और भी वैकेंसीज है जो कि 1905 पदों के लिए वर्णित किया गया। उक्त पदों से संबंधित विभागों में सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा सचिवालय सहायक के पद पर यहाँ पर नियुक्ति हेतु 1360 रिक्तियाँ जो कि 30 जुलाई 2019 स्वास्थ्य विभाग के द्वारा मलेरिया निरीक्षक के लिए चौहत्तर पोस्ट और 15 जुलाई 2019 के लिए अंकेक्षक के लिए निदेशालय के द्वारा अंकेक्षक के 370 पदों की अधियाचना दिनांक 1 जुलाई 2021 को और योजना एवं विकास विभाग के द्वारा योजना सहायक के उन चौरासी पदों की अधियाचना 21 जनवरी 2021 को दिया गया और 41 पदों की अधियाचना 9 जुलाई 2021 को वित्त विभाग के द्वारा डेटा एंट्री ऑपरेटर के दिए गए, जो कि दो पद के लिए भेजी गई। फिर दिनांक 30 जुलाई 2019 को समाज कल्याण निदेशालय की तरफ से गृहपति सहलिपिक के 60 पदों की अधियाचना और 1 अक्टूबर 2019 तथा सहकारिता विभाग की तरफ से अंकेक्षक यानी कि ऑडिटर के लिए दो सौ छप्पन पदों की अधियाचना ये 3 मार्च 2021 को आयोग को कार्यालय में भेजा गया। अब ये जो है सारा डिटेल आपको भेजा गया जी हाँ रिक्रूटमेंट के लिए। यहाँ पे ये हमने मंत्री जी ने बताया हमें, ये तो बात हो गई। अब यहाँ पे जो है क्या कहा गया इसके विषय पे, बिहार कर्मचारी चयन आयोग परीक्षा संचालन नियमावली 2010 की अनुसूची दो में स्नातक स्तरीय में जो उल्लेखित पदों का सम्मिलित करते हुए विज्ञापन प्रकाशित किया जाना था, सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा सचिवालय सहायक के 1360 पदों की अधियाचना के उपलब्ध कराने उपरांत अन्य स्नातक स्तरीय पदों की अधियाचना प्राप्त होने के विलंब हुआ है, ये मानते हैं मंत्री जी। और पूर्व में सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा कुल 1905 स्नातक स्तरीय जो परीक्षाएँ हैं यानी पद हैं, इसकी अधियाचना जो है Bihar SSC को उपलब्ध कराई गई थी तथा समय समय पर अन्य विभागों के द्वारा भी अधियाचनाएँ संकेतित यहाँ पे की गई हैं। तृतीय स्नातक और जो भी हमारे संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के कुल 2224 पदों पर नियुक्ति हेतु विज्ञापन प्रकाशन कार्रवाई Bihar SSC के द्वारा की जा रही है। तो अभी भी ये मामले जो हैं इन फ्यूचर हैं, मतलब कि की जा रही हैं। विज्ञापन प्रकाशन से पूर्व अधियाचना जो है, जो स्तर है इसका विज्ञापन प्रारूप, यह सहमति प्राप्त करने की कार्रवाई आयोग के स्तर पर प्रायधीन है, अभी भी प्रायधीन है। और यहाँ पे कोई भी ये फिक्स मंत्री जी ने एक आंसर नहीं दिया है जो कि इसकी कब तक यहाँ पे हम उल्लेखित कर लेंगे, इसको हम लोग शामिल करके विज्ञापन दे देंगे। विज्ञापन का प्रारूप पर सहमति उपरांत बिहार कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा तृतीय स्नातक प्रतियोगिता परीक्षा का विज्ञापन प्रकाशित किया जाएगा। तो ये एक अपडेट था यहाँ पे जो कि विधानसभाओं में ये सवाल और जवाब चल रहे थे। लेकिन अभी आपको मैं बता दूं कि ये 8 मार्च को एक नोटिफिकेशन आया। ये नोटिफिकेशन अगर आप Bihar SSC के ऑफिशियल वेबसाइट पे आप सर्च करेंगे तो आपको नहीं देखने को मिलेगा। Bihar SSC आप सर्च करेंगे यहाँ पे तो देखिए ये आपको नहीं मिलेगा, यहाँ से ये नोटिफिकेशन आपको नहीं दिखेगा, ठीक है। यहाँ पे 14 मार्च का लास्ट अपडेट है, लेकिन ये जो है अपडेट असिस्टेंट टीचर की बहाली को लेकर है, जो कि पुरानी वैकेंसी है 2010 की, लेकिन इसका कोई अपडेट आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये वाला जो देखिए ये वायरल हो रहा है सोशल मीडिया पे, और इसके अधीन में क्या कहा गया है, क्योंकि ये नोटिफिकेशन सही भी हो सकता है, तो यहाँ पे बिहार सचिवालय चयन आयोग के द्वारा ये अपडेट दिया जा रहा है कि तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित करनी है तो विज्ञापन प्रारूप जो विभागीय सहमति जो प्रदान किए जाने के संबंध में, यानी कि अब ये फाइनली इसको सहमति मिल चुकी है और उसके संबंध में ये लेटर लिखा गया है दोस्तों, किसको, तो अवर सचिव को, जो कि सामान्य प्रशासन विभाग के हैं पटना के। तो ये इसमें क्या कहा गया कि तो महाशय सविनय निवेदन है यहाँ पे, जो कि निर्देशानुसार उपयुक्त विषय और प्रसंग के संभव में कहना है कि प्रसाधीन पत्रों पर माध्यम से आयोग जो है कार्यालय को सचिवालय सहायक के 1360 पद, जो कि मैंने अभी आपको सारा डिटेल बताया, मलेरिया निरीक्षक के 74 पद और 370 पद है ऑडिटर के, यानी कि अंकेक्षक के अंग, अंग अंकक्षण निदेशालय में, ठीक है। और सहायक निदेशक के लिए, सहायक के लिए यहाँ पे चौरासी और इकतालीस पद, डेटा एंट्री ऑपरेटर के दो पद, और ये दोस्तों सहयोग समितियों के लिए है तथा दो सौ छप्पन पद यहाँ पे दिए गए हैं। गृहपति सह लिपिक के लिए 20 पद जो कि केवल महिलाओं के लिए होंगे, और वहीं पे गृहपति सह लिपिक के लिए 40 पद यहाँ पे अधियाचना प्राप्त हुई है। यानी कि इस नोटिफिकेशन में अगर हम बात करें तो 1360 ये और बाकी यहाँ पे अन्य जो कि पोस्ट हैं, ये सहमति यहाँ पे मिलने के संबंध में एक यहाँ पे लेटर जारी कर दिया गया है, ठीक है। अब ये बोला जा रहा है यहाँ पे कि जो भी प्राप्त अधियाचनाएं हैं उसके आलोक में सम्मिलित पद एवं उपलब्ध रिक्तियों को समावेशित करें और तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल करते हुए विज्ञापन प्रकाशन किया जाना है। तो अब इसके बारे में नोटिफिकेशन आना है। विज्ञापन प्रकाशन के पूर्व विज्ञापन प्रारूप विभागीय सहमति अपेक्षित है। उल्लेखनीय है कि तैयारी तैयार किए गए विज्ञापन के प्रारूप में होंगे और स्नातक स्तरीय परीक्षा जो है ये सरकार के द्वारा निर्धारित न्यूनतम आयु 21 वर्ष यहाँ पे और उसी के आधार पर तैयार की गई है। जबकि जहाँ पे कुल पद हैं गृहपति सह लिपिक पद के संबंधित जो अधियाचना है और ये अधिसूचना जो है इनकी जारी की गई है, इसमें जो 2014 में न्यूनतम उम्र सीमा थी वो 18 थी, लेकिन अब इसको बढ़ा के न्यूनतम उम्र सीमा 21 वर्ष भी तैयार किया गया है।
फिलहाल यहाँ पे जो Bihar SSC CGL third की बात की गई है, उसमें कुल बाईस पदों का जो कि विभागवार यानी पदवार जो है अंकन करते हुए विज्ञापन प्रारूप तैयार किए जाने पर विज्ञापन प्रारूप विभागीय सहमति हेतु प्रेषित किया जाता है। और कृपया विज्ञापन प्रारूप पर विभागीय सहमति के अवगत कराने की कृपा की जाए ताकि विज्ञापन प्रकाशित करने पर आगे कर अगेतर कार्रवाई किया जा सके। तो यहाँ पे भी कोई अपडेट नहीं दिया गया है, नहीं दिया गया है इन द सेंस कि यहाँ पे कोई भी बात नहीं कही गई है कि नोटिफिकेशन कब तक आएगा। बस इसके विचार अधीन हो चुका है और तृतीय स्नातक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित किए करने के लिए यह विज्ञापन जो है, प्रारूप जो है विभागीय स्तर पर सहमति के लिए प्रदान किए जाने के संबंध में एक लेटर लिख दिया गया है कि इतनी कम से कम जो बाईस पदों की टोटल वैकेंसी अभी आ चुकी है, इसको जारी किया जाए। लेकिन आप लोगों को पता है यहाँ पे कि Bihar SSC CGL या Bihar SSC C H S L two या फिर Bihar SSC ग्रुप डी की वैकेंसी है, तो लगातार इन सभी जितनी भी वैकेंसीज के अपडेट दिए जा रहे हैं अखबारों के माध्यम से या फिर ऐसे नोटिफिकेशंस के माध्यम से, तो आयोग अपने वेबसाइट पे इसको क्यों नहीं प्रदर्शित करती है? क्योंकि आयोग ही निकम्मी है यहाँ पे। सीधी सी बात है, मैं यहाँ पे झूठ नहीं कहना चाहूंगा। यहाँ पे वो अगर ये सारी चीजें लिखकर सामने रख देती है और कि ये जो वैकेंसीज है ऐसी ऐसी है और हमारे पास ऐसे रिक्रूटमेंट है, तो उनको यहाँ पे प्रकाश विज्ञापन प्रकाशित करना पड़ जाएगा। लेकिन अभी तक ऑफिशियल कोई अपडेट नहीं है। ऑफिशियल अपडेट आने चाहिए। यहाँ पे सरकार को इसके ऊपर संज्ञान लेना चाहिए, विपक्ष को इसके ऊपर थोड़ा प्रेशर देना चाहिए कि ये सिर्फ नोटिफिकेशन वायरल किए जाएंगे, क्योंकि विपक्ष के पास भी ये नोटिफिकेशन पहुंचना चाहिए। तो आप लोग प्लीज ऐसे नोटिफिकेशन को शेयर कीजिए अपने क्षेत्र के उन मंत्रियों को जो कि इसके लिए आवाज उठा सके। आप लोग भी इसके ऊपर थोड़ा सा सीरियस होइए, क्योंकि ये आयोग तो शुरू से ही, आज से नहीं, 2014 से ही सुस्त पड़ा हुआ है। मतलब इसमें कोई काम वाम होता नहीं है या फिर क्या नहीं होता है, ये भगवान मालिक है। या फिर यहाँ के कर्मचारियों को सिर्फ वेतन ही प्रोवाइड कर रही है सरकार और वो काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ये सरकार उसका संज्ञान में नहीं लेती है। किस विभाग के लिए क्या काम कर रही है Bihar SSC, ये पता तक नहीं चलता है। सिर्फ यहाँ पे नोटिफिकेशन आप लोग खुद चेक कीजिए Bihar SSC का ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके, ये नोटिफिकेशन जारी किए जाते हैं। और ये भी देखिएगा तो ये सब 2010 की वैकेंसी है, कोई 2019 की वैकेंसी है, 2014 की वैकेंसी है, ये ऐसी ऐसी वैकेंसीज हैं। आप लोग विश्वास नहीं मानिएगा तो खुद चेक कीजिए यहाँ पे, मेरी बातों को अगर ध्यान में नहीं आता है तो। इन सभी चीजों को लेकर ये बातें बार-बार यहाँ पे की जा रही हैं, बट नोटिफिकेशन आउट नहीं हो रहा है।
तो आशा करते हैं कि इसके लिए सरकार जो है, आयोग जो है नोटिफिकेशन जारी करे। और जहां तक संज्ञान ये प्राप्त हो पा रहा है कि इसकी नोटिफिकेशन अप्रैल महीने में आने की संभावना है। तो आवेदन कब से शुरू होगा? तो हो सकता है कि अप्रैल के सेकेंड वीक ऑफ अप्रैल में ये विज्ञापन आ जाए, ताकि ये नोटिफिकेशन के लिए यहाँ पे अपडेट आप लोगों तक पहुंचाया जा सके। बाकी जो भी डिटेल है मैं आपको अपडेट करता रहूंगा। और ये नोटिफिकेशन हमारे पास आया था तो मैंने इसका जो अपडेट है आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास किया है। धन्यवाद, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। आपको वीडियो शेयर करना होगा अपने इस नोटिफिकेशन को लेकर। धन्यवाद।